हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल BTEUP Study Point में स्वागत है। दोस्त, Biology से जो आपका क्लासेस चल रहा था जंतु जगत का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम, पिछले दोस्त क्लासेस में हमने MCQ टाइप के क्वेश्चन स्टार्ट किया था और 20 क्वेश्चन तक यहाँ के कंप्लीट हो चुका है। आज दोस्त उसी के आगे स्टार्ट करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट दोस्त आज का क्लास होने वाला है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और एक एक क्वेश्चन आप लोग बहुत ही अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करिएगा। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि दोस्त आने वाली हर एक क्लासेस का वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आज का दोस्त क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है 26 नंबर, केचुए में अंडाशय किस खंड में उपस्थित होते हैं? तो केचुए में जो आपका अंडाशय होते हैं कौन से खंड में उपस्थित होते हैं? वो आपका तेरहवें खंड में उपस्थित होते हैं। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए हो जाएगा। इसी तरह दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इसी, इसी क्वेश्चन से जुड़ा हुआ है कि केचुए में वृषण किन खंडों में उपस्थित होते हैं? तो जो हमारे वृषण होते हैं केचुए में, वो हमारे दसवें और ग्यारहवें खंड में उपस्थित होते हैं। इसको नोट कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। दसवें और ग्यारहवें खंड में आपका कौन सा वृषण आपके उपस्थित होते हैं केचुए में। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का बी हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त। यहाँ पे अगला हमारा क्वेश्चन है 28 नंबर क्वेश्चन, किसके रुधिर प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन घुला रहता है? ठीक है, तो किसके रुधिर प्लाज्मा में पूछ रहा है क्वेश्चन कि हीमोग्लोबिन आपका घुला रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका है ऑप्शन का डी, केचुए के रक्त में आपका हीमोग्लोबिन घुला रहता है। क्या है दोस्त? करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, 29 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। केचुए का मुख्य नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ कौन सा है? तो केचुए का जो मुख्य नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ है वो कौन सा है? वो आपका यूरिया है। क्या है दोस्त? यूरिया है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी ए है इसमें। ठीक है, इस क्वेश्चन को आप लोग नोट जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे 30 नंबर क्वेश्चन, ध्यानपूर्वक समझिए। घरेलू मक्खी निम्न में से किस रोग के अतिरिक्त सभी रोगों का संचार करती है? तो जो हमारी घरेलू मक्खी होती हैं इनमें से जो आपका रोग है, कुछ नाम इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन रोगों के अलावा और कौन से रोगों का संचार करती हैं यानी कि फैलाती हैं? तो इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका है डी, पित्त ज्वर के रोग ये आपका क्या करती हैं, संचार करती हैं। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, जॉन्स्टन का अंग किसमें पाया जाता है? तो जॉन्स्टन का अंग किसमें पाया जाता है दोस्त? वो आपका मच्छर के श्रृंगिका में पाया जाता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का बी हो जाएगा। किसमें पाया जाता है? वो आपके मच्छर के श्रृंगिका में हमारा जॉन्स्टन का अंग पाया जाता है। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, यहाँ पे 32 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आर्थ्रोपोड में किसकी कमी होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करिएगा। आर्थ्रोपोड में हमारा पक्षमाभ की कमी होती है। किसकी दोस्त? पक्षमाभ की कमी होती है किसमें? आर्थ्रोपोड में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एंट्रेंस एग्जाम में भी दोस्त आया हुआ है, इसे आप लोग जरूर नोट करिएगा। इसका करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए है यहाँ पे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे 33 नंबर क्वेश्चन, कीटों का लक्षण है। तो कीटों का जो लक्षण होते हैं किसमें? इसमें जो पात होते हैं वो आपके तीन जोड़ी पाए जाते हैं, ठीक है, ये इनका मुख्य लक्षण है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगले दोस्त 34 नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी का मैगट होता है। तो जो मैगट होता है दोस्त वो क्या होता है? वो आपका एक लार्वा होता है। क्या होता है दोस्त? वो आपका एक लार्वा होता है जो घरेलू मक्खी का मैगट कहलाता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, यहाँ पे 35 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। डेंगू ज्वर किसके द्वारा फैलता है? तो डेंगू ज्वर आपका क्यूलेक्स के द्वारा फैलता है। किसके द्वारा दोस्त? क्यूलेक्स के द्वारा आपका डेंगू ज्वर फैलता है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, मच्छर द्वारा नहीं फैलता है। तो इसमें से दोस्त आपका ऐसा कौन सा रोग है जो कि मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है, जिसमें दोस्त ऑप्शन चार मिलते हैं आपको, मलेरिया, हैजा, डेंगू, फाइलेरिया। तो इसका दोस्त करेक्ट आंसर है जो आपका बी है, जो कि मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है, वो आपका हैजा रोग है, ठीक है। जबकि मलेरिया जो है ये भी आपका मच्छर के द्वारा ही फैलता है, डेंगू भी मच्छर के द्वारा फैलता है और फाइलेरिया भी आपका क्या है, मच्छर के द्वारा फैलता है, ठीक है। तो जो आपका मच्छर के द्वारा नहीं फैलने वाला रोग है वो आपका क्या है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है दोस्त, हैजा इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त। दोस्त वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग अपने ग्रुप में शेयर करिएगा ताकि इसकी इंफॉर्मेशन, क्लासेस की इंफॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टूडेंट यहाँ पे जुड़ सके। अगला दोस्त नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन था 37 नंबर क्वेश्चन, रॉयल जैसी स्रावित होती है। तो रॉयल जैसी स्रावित किसमें होती है? वो आपका वर्कर में होती है, यानी कि कर्मक में होती है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए होगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मोलस्का से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट है, मोलस्का संघ आपने अभी मैंने बताया है, उसमें संघ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर बार एंट्रेंस एग्जाम में आते हैं, संघ मोलस्का से रिलेटेड, तो इसलिए आप लोग उसे जरूर पढ़िएगा। और जिन भी स्टूडेंट का यहाँ पे थ्योरी क्लास छूटा हुआ है तो थ्योरी क्लास को भी देखिए। नीचे दोस्त हमने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक शेयर किया है, वहां से दोस्त आप जाके हर एक जो भी 2022 आपका क्लासेस का वीडियो है वो सभी आप लोग देखिए। मैंने आपके लिए प्लेलिस्ट भी बना दिया है, उस प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 38 नंबर क्वेश्चन, ध्यानपूर्वक समझिए, निम्न में से कौन से मोलस्का से संबंधित है? तो इसमें से आपका कटल मीन तथा शंभू जो है वो आपका मोलस्का संघ से संबंधित है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है 39 नंबर क्वेश्चन, ऑक्टोपस, स्क्विड तथा कटल मछली किससे संबंधित है? तो ये हमारा सिफेलोपोडा से संबंधित है। किससे दोस्त? सिफेलोपोडा से संबंधित है ऑक्टोपस, स्क्विड और कटल मछली। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा यहाँ पे। ये भी इंपॉर्टेंट है, नोट करते हुए चलिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, 40 नंबर क्वेश्चन है, ट्यूब फिट पाई जाती है, ठीक है, यानी कि पाद नलिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो वो हमारे तारामीन में पाई जाती है। किसमें दोस्त? तारामीन में हमारी ट्यूब फिट पाई जाती है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी हो जाएगा इसका। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्त, यहाँ पे 41 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, अरीय सम्मति पाई जाती है। तो अरीय सम्मति दोस्त किसमें पाई जाती है? वो हमारा एस्टेरियास में पाई जाती है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्त, तारामीन किससे संबंधित है? तो जो हमारा तारामीन है वो हमारा एस्टीराइडिया से संबंधित है। किससे दोस्त? एस्टीराइडिया से संबंधित है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का बी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे दोस्त, जल्दी जल्दी क्वेश्चनों को कंप्लीट करते हैं। एक पार्ट दोस्त आपका और आएगा एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन, उसमें आपका सारे आपके जितने भी इस चैप्टर से यानी जंतु जगत का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम से जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं सारे क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगा एक ही चैप्टर में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो चैप्टर स्टार्ट होगा वो आपके लिए वे भी इंपॉर्टेंट रहेगा और सेम इसी तरह हम धीरे-धीरे करके दोस्त आगे बढ़ते रहेंगे और पूरे ही सिलेबस आपको बहुत ही जल्द कंप्लीट यहाँ पे देखने को मिलेगा। फिजिक्स भी यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, केमिस्ट्री भी स्टार्ट करेंगे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको सारे टॉपिक क्लियर करते हुए चलेंगे। और साथ ही साथ आपके जैसा कि एंट्रेंस एग्जाम का जो पैटर्न है उसके अनुसार यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व कराते हुए चलेंगे, ताकि दोस्त आप एंट्रेंस एग्जाम की अच्छी से अच्छी आप प्रैक्टिस कर सकें। यहाँ पे 43 नंबर दोस्त क्वेश्चन है, कौन इकाई नॉर्मेटा का सदस्य नहीं है? तो इसमें आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आपको क्वेश्चन बताना है कि इकाई नॉर्मेटा का सदस्य कौन सा नहीं है। तो इसमें से जो आपका तारामीन है ये भी आपका इकाई नॉर्मेटा का सदस्य है, समुद्र लिली भी आपका सदस्य है, लेकिन एस्केरिस जो है वो दोस्त आपका इकाई नॉर्मेटा का सदस्य नहीं है। तो करेक्ट आंसर दोस्त आपका ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे। अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे 44 नंबर क्वेश्चन है, अरस्तु की लाइट लालटेन पाई जाती है। तो अरस्तु की लालटेन किसमें पाई जाती है? वो हमारा समुद्री अर्चिन में पाई जाती है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का ए हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट दोस्त अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पे 45 नंबर क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, कार्डेटा संघ का यहाँ पे लक्षण आपको पूछा है, ठीक है। तो कार्डेटा के लक्षण क्या होते हैं? वो आपके गिल्स उसमें पाए जाते हैं, यानी कि क्लोम पाए जाते हैं, कार्डेटा के लक्षण है, ठीक है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे, इसको भी नोट करिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 46 नंबर, सभी कार्डेट में होते हैं। तो सभी कार्डेट में आपका क्या होते हैं? पृष्ठीय नलिका युक्त तंत्रिका रज्जु सभी कार्डेट में पाए जाते हैं। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 47 नंबर क्वेश्चन, कौन सा शीत रुधिर तापी कोल्ड ब्लूडेड जंतु है? चार ऑप्शन है, इसमें से आपका शीत रुधिर तापु जंतु पूछा हुआ है, ठीक है। चार ऑप्शन है, पहला है दोस्त कंगारू, दूसरा खरगोश, तीसरा शार्क और चौथा डी आपका है खरगोश। तो इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो शार्क होगा, ये आपका शीत रुधिर तापी जंतु है, ठीक है। और एक चीज और, जो आपका शार्क है, ठीक है, इसमें आपको जैसे एंट्रेंस एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि कौन सा ऐसा जीव है जिसमें कि लार ग्रंथियां नहीं पाई जाती, ठीक है। तो एक तो हमारी हो गई व्हेल मछली और दूसरी हो गई दोस्त आपका समुद्री गाय, जिसमें कि हमारी लार ग्रंथियां नहीं पाई जाती है। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगले दोस्त इसका जो क्वेश्चन था कि कौन सा शीत रुधिर तापी, ठीक है, वो आपका कौन सा जंतु है, वो आपका शार्क है। करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का सी हो जाएगा यहाँ पे 47 का सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्त। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो है निम्न में से कौन जरायुजी है, ठीक है, विविपेरस के बारे में आपको बताना है, इसमें आपको कौन सा जरायुजी है। ऑप्शन एक है दोस्त यहाँ पे शार्क, मेढक, फुसफुस मीन और अस्थि मीन। तो इसका दोस्त जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन का ए होगा। इसमें जो जरायुजी है वो क्या है, वो आपका शार्क है।
अगले दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 49 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? ये दोस्त प्रीवियस क्लासेस में भी हमने आपको बताया था। आशा करते हैं आप लोग इसको अटेंड किए होंगे क्लासेस को, तो इस क्वेश्चन को आप लोग आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। जो समुद्री घोड़ा था दोस्त वो किसका एग्जाम्पल था? वो हमारा मत्स्य का एग्जाम्पल था। ठीक है, करेक्ट आंसर दोस्त ऑप्शन का डी होगा। नेक्स्ट अगला दोस्त लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, इक्थियोफिस किससे संबंधित है? तो इक्थियोफिस आपका उभयचर से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। जो आपका इक्थियोफिस है ये उभयचर से संबंधित है। तो आशा करते हैं दोस्त आज की क्लासेस में जितने मैंने आपको टोटल 25 क्वेश्चन यहाँ पे बताए, आशा करते हैं आपको 25 के 25 अच्छी तरीके से समझ में आ गए हैं। अगर दोस्त आपने थ्योरी का क्लासेस अटेंड किया है, पूरी आपका तीनों क्लासेस अटेंड किए हैं, तो आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे होंगे। तो हमें कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा कि कितने क्वेश्चन इसमें से आप सॉल्व कर पा रहे हैं। आशा करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा ताकि क्लासेस का इंफॉर्मेशन और भी स्टूडेंट के पास पहुंच सके। Thank you.